दोस्तों, जब हम ऑनलाइन किसी लैपटॉप को परचेज करते हैं तब हमें लैपटॉप के साथ एक प्रॉपर invoice हमें मिलता है, जिस invoice को लेके आप किसी भी सर्विस सेंटर या फिर किसी भी जगह आप यूज़ करेंगे तो उसे एक Valid invoice माना जाता है और आपको warranty सर्विस वगैरह लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता उस invoice के साथ। लेकिन दोस्तों, जब हम ऑफलाइन किसी स्टोर से लैपटॉप, प्रिंटर वगैरह परचेज करते हैं तब वहां से जो हैंड रिटन invoice हमें मिलता है, उस invoice में जब हम invoice को लेके किसी सर्विस सेंटर में warranty क्लेम करने जाते हैं तब हमें बहुत सारे प्रॉब्लम का फेस करना पड़ सकता है। यहाँ तक कि सर्विस सेंटर वाले हमें डिक्नाई भी करते हैं, कई बार warranty क्लेम नहीं हो सकता इस invoice के साथ। तो दोस्तों, जब आप लैपटॉप ऑफलाइन खरीदने जाते हो तब आपको क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान रखना है, किन-किन चीज़ों का आपको रिटर्न करवाना होता है invoice में, आपको इस video में बताएंगे। आपको लाइव प्रूफ दिखाएंगे एक Valid invoice क्या होता है और एक Invalid invoice क्या होता है, सर्विस सेंटर में किन-किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है और किन-किन चीज़ों के वजह से आपके invoice को इनवैलिड बता के आपको सर्विस देने से डिक्नाई कर सकता है। दोस्तों, इस चैनल में आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव टॉपिक पे video मिलता रहेगा। अगर आप नए हो इस चैनल में, चैनल को Subscribe करना कंसीडर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं और invoice का सारा फंडामेंटल क्लियर करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक पीडीएफ फाइल क्रिएट किया है, जिस पीडीएफ फाइल में आपको यहाँ पे की पॉइंट्स मैंने मेंशन कर दिया है ताकि आप लोगों को हेल्प हो सके। और इस पीडीएफ फाइल का डाउनलोड Link आपको video डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप डाउनलोड करके भी आप खुद से चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमें invoice में, अ, नोट करवाना है या फिर हमें चेक करवाना है, यहाँ पे जो प्रोडक्ट आप परचेस कर रहे हो उस प्रोडक्ट का जो नाम है या फिर जो मॉडल नंबर है वही मॉडल नंबर आपको invoice में भी पूरा का पूरा आपको लिखवाना है। दोस्तों, लैपटॉप या फिर प्रिंटर का जो warranty होता है वो परचेज डेट से स्टार्ट होता है, राइट। तो आपको invoice में परचेज डेट आपको सही से लिखवाना होता है। आपको कहीं पर भी परचेज डेट आपको प्रॉपर लिखना होता है। जब आप परचेज कर रहे हो उस डेट को आपको सही से यहां पे लिखवाना होता है। अगर वो परचेज डेट ब्लैंक छोड़ देगा तो ये आपका ही प्रॉब्लम क्रिएट करेगा बाद में। तो आपको purchase date first of all आपको चेक करना है, परचेज डेट सही से लिखे, या फिर जो invoice जो जनरेट कर रहा है या फिर जो invoice आपको दे रहा है उस invoice का एक invoice नंबर होना चाहिए या फिर रिसीव नंबर या फिर invoice नंबर उसमें होना चाहिए। वो हैंड रिटन भी अगर हो तो सारे इनवॉइसेस में एक invoice नंबर होना जरूरी है, तभी वो वैलिड माना जाता है। एंड थर्ड पॉइंट दोस्तों, जब हम किसी लैपटॉप या फिर किसी प्रिंटर को परचेस करते हैं तो उसके साथ साथ हमें एडिशनल अपग्रेड ऑप्शन भी मिलता है, राइट। तो अगर आप एक लैपटॉप खरीदते हो, अगर उसका आप बेस वेरिएंट खरीदते हो और उसे अपग्रेड करवाते हो, अपने मन मुताबिक कस्टमाइज आप प्रोडक्ट परचेज कर रहे हो, लाइक आपने रैम को अपग्रेड किया है, स्टोरेज एडिशनली परचेज करके आपने इंक्रीज करवाया है, तो उसका भी आपको इंफॉर्मेशन आपको invoice में जरूर लिखवाना है। अगर आप warranty क्लेम करने जाओगे बाद में एंड वहां पे अगर सर्विस सेंटर वाले ये देख ले कि लैपटॉप को ओपन करके यहाँ पे अपग्रेड किया गया है, तो वो आपके warranty सर्विस को डिक्लाइन कर सकता है। प्रोडक्ट का सही डिस्क्रिप्शन, सही कॉन्फ़िगरेशन आपको यहाँ पे मेंशन करवाना है। एंड फोर्थ पॉइंट दोस्तों, यहाँ पे डीलर इंफॉर्मेशन। दोस्तों एक लैपटॉप अगर आप जब परचेस करते हो, अगर वो एक वेरीफाइड डीलर है तो तभी आपका जो लैपटॉप है उसका warranty में आता है। तो आपको सही से डीलर इंफॉर्मेशन आपको वहां पे लिखना होना चाहिए और उस बिल में या फिर invoice में वो उस डीलर का जीएसटी नंबर, टिन नंबर या फिर पैन नंबर यहाँ पे मेंशन होना चाहिए। Invoice में dealer information like GST number, TIN number या फिर पैन नंबर होना जरूरी है, तभी आपका invoice वैलिड माना जाता है। अगर डीलर हैंड रिटन आपको invoice दे रहा है तो आपको जरूर से डीलर का जो स्टैंप है वो स्टैंप आपको लगवा लेना है। तो डीलर स्टैंप के साथ आपको यहाँ पे सिग्नेचर भी रिक्वायर्ड होता है। तो दोस्तों आप किसी दुकान में जा रहे हो, परचेस कर रहे हो, तो मस्ट बी आपको यहाँ पे डीलर स्टैंप और सिग्नेचर करवाना होगा उस दुकान से, तभी आपका invoice वैलिड होगा। और यहाँ पे दोस्तों अगर वो कंप्यूटर जनरेटेड दे रहा है तो उसमें आपका डीलर स्टैंप या फिर सिग्नेचर रिक्वायरमेंट नहीं होता है। एंड दोस्तों अगर हैंड रिटन दे रहा है invoice तो सारा जो लिख रहा है वो टेक्स्ट आपको क्लियरली विजिबल होना चाहिए, कोई भी टेक्स्ट एक के ऊपर एक ओवरलैप नहीं होना चाहिए। अगर ये ओवरलैप करेगा तो बाद में सर्विस सेंटर में जाके आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको एक Valid invoice का आपको पिक्चर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एक कंप्यूटर जनरेटेड है, लेकिन बहुत सारे ऐसे दुकान भी है जहां पे ऐसे कंप्यूटर जनरेटेड invoice भी प्रोवाइड किया जाता है। लेकिन दोस्तों अगर हैंड रिटन भी हो रहा है तो आपको इन सारी चीजों का ध्यान रखना है, वो क्लियर होना चाहिए। तो जो भी आप परचेस कर रहे हो वो आपको क्लियर पूरा क्लियरली यहाँ पे मेंशन होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डीलर का नाम यहाँ पे मेंशन है, यहाँ पे जीएसटी नंबर, ईमेल आईडी वगैरह यहाँ पे मेंशन है, और यहाँ पे नंबर वगैरह, यहाँ पे ओरिजिनल रिसीप्ट, सब कुछ डिटेल से यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए। और यहाँ पे जो परचेस कर रहा है, जो बायर डिटेल्स है, तो आपका भी डिटेल्स यहाँ पे देखिए क्लियरली मेंशन है, और आपने यहाँ पे कैश से लिया है, ईएमआई से लिया है, तो सारा डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ है, राइट। एंड दोस्तों Laptop warranty या फिर प्रिंटर का warranty सीरियल नंबर के ऊपर बेस करके ही अपडेट होता है वेबसाइट में। तो यहाँ पे देख सकते हैं लैपटॉप जो डिस्क्रिप्शन है यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल से यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पे लैपटॉप का जो मॉडल नंबर है यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है। लैपटॉप का जो सीरियल नंबर है वो भी यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। कितना दिनों तक यहाँ पे warranty है वो भी यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, राइट। तो आपको ऐसे ही आपको invoice बनाना है। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे invoice में सारा कुछ डिटेल्स भी यहाँ पे दिया हुआ है। Warranty आपको क्या-क्या मिलेगा, physical damage, broken, burning, splash और any kind of software not cover under warranty term. तो यहाँ पे warranty टर्म में भी पूरा डिटेल्स यहाँ पे लिखा गया है, आपको किस तरीके का warranty प्रोवाइड किया जा रहा है, तो पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे जब भी आप ऑफलाइन लैपटॉप या फिर प्रिंटर परचेज कर रहे हो तो आपको इन सारे की पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना है। कितना पैसा लगा है, जीएसटी कितना का कटा है, सब कुछ डिटेल से यहाँ पे लिखा हुआ है। Warranty के बारे में भी डिटेल्स यहाँ पे लिखा गया है, तो आपको ऐसे ही invoice लेना चाहिए। और सेकेंड आपको लास्ट यहाँ पे एक Invalid invoice आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हैंड रिटन invoice है। ये भी हालांकि अगर ये सही से अगर रिटर्न किया हुआ होता तो ये भी एक Valid invoice माना जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे invoice का नंबर भी मेंशन है, यहाँ पे डेट भी मेंशन है। और यहाँ पे देख सकते हैं बायर ने जो प्रोडक्ट यहाँ पे परचेज किया है उस प्रोडक्ट का जो डिस्क्रिप्शन है यहाँ पे कहीं पर भी यहाँ पे सीरियल नंबर अच्छी तरीके से मेंशन किया हुआ नहीं है। जो हैंड रिटन टेक्स्ट है वो एक के ऊपर एक ओवरलैप कर रहा है और यहाँ पे आप यहाँ पे क्लियरली विजिबल नहीं है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है वो विजिबल नहीं हो रहा है। तो इन सारे चीज़ों के वजह से भी आपका जो warranty है वो डिक्लाइन किया जा सकता है। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सेलर का स्टैम्प भी दिया हुआ है, लेकिन दोस्तों इस स्टैम्प में कहीं पर भी यहाँ पे सेलर का सिग्नेचर नहीं है। एंड दोस्तों इस invoice को सर्विस सेंटर वाले इजीली डिक्लाइन कर सकते हैं और आप इसके अगेंस्ट कुछ भी बोल नहीं पाएंगे। एंड दोस्तों इस पीडीएफ का डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप यहाँ पे क्लियरली इसे व्यू करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। दोस्तों वीडियो में जो की पॉइंट्स आपको बताया है आपको ध्यान रखना है। आप जब ऑफलाइन लैपटॉप परचेज करने जाते हो तो आपको इन सारे चीज़ों का ध्यान रखना है और सेलर से या फिर डीलर से आपको इन सारे चीज़ों का आपको नोट डाउन करवाना होता है इनवॉइसेस में, तभी आपका invoice valid माना जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट टाइम जब आप ऑफलाइन लैपटॉप या फिर प्रिंटर परचेज करने जाओ तो आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना है और आप अपने परचेज को और भी सेफ कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tune with RelyOn.